हेलो दोस्तों, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. दोस्तों मैं अपूर्व शर्मा आज आपके साथ डिस्कशन करने वाला हूं कि नोटरी वकील कैसे बना जा सकता है। बहुत सारे बच्चों के मैसेजेस मिल रहे थे और बहुत सारे लोगों ने वीडियोस पर कमेंट भी किए थे कि सर कैसे एक व्यक्ति नोटरी वकील बन सकता है उसके बारे में बताइए। तो आज का पूरा वीडियो हमारा NOTARY Advocate कैसे बना जाए और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होना चाहिए, इन सब के ऊपर होने वाला है। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर कोई भी व्यक्ति नोटरी वकील बनना चाहता है तो उसके पास क्या होना चाहिए। ट्वेल्थ के बाद B A L L B मतलब फाइव ईयर इंटीरियर कोर्स की डिग्री होनी चाहिए। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो एल एल बी की आपके पास डिग्री होनी चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि आप जो है इंडिया में लॉ ग्रेजुएट होने चाहिए और उसके बाद आपने स्टेट बार काउंसिल में अपना रजिस्ट्रेशन कराया हुआ होना चाहिए, तभी जो है क्या हो सकता है, तभी जो है आप एलिजिबल होते हो NOTARY Advocate बनने के। तो उस एलिजिबिलिटी के लिए कितनी प्रैक्टिस जरूरी होती है और क्या-क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं और कितनी फीस ले सकते हैं और क्या होता है इन नोटरी एडवोकेट्स का काम, पूरा सेशन में डिस्कस करेंगे। मूविंग हेड, StudyIQ लाया है आपके लिए होली पे एक स्पेशल ऑफर, जिसमें StudyIQ द्वारा प्रोवाइड किए जा रहे हैं सारे कोर्सेज पर हैवी डिस्काउंट। जो StudyIQ के Pre + Mains का बैच है या फिर StudyIQ के मोर देन ट्वेंटी स्टेट्स के अलग अलग वेरियस वेरियस स्टेट्स के हमने कोर्सेज डिजाइन कर रखे हैं, वो कोर्सेज आपको मिल रहे हैं सिर्फ और सिर्फ नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। होली तक ये ऑफर वैलिड रहेगा। अगर आप यूज करते हो एपीयू का कोड, एपीयू के कोड लगाने पर ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलता है। और ये सारे कोर्सेज जो कि स्टेट वाइज हैं या फिर Pre + Mains का बैच है, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में आपको मिलते हैं। वहीं हम बात करते हैं जब Judiciary के महापैक की, जिसमें सोलह स्टेट्स का नॉन स्टॉप सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड किया जाता है और ये सोलह स्टेट्स का कंपाइलेशन आपको prelims as well as mains के पॉइंट ऑफ व्यू से मिलता है। और इसमें आपको सोलह स्टेट्स का पूरा कंटेंट, जिसमें essay writing, precis writing, judgement writing plus major laws, minor laws, local laws और सोलह स्टेट्स की free of cost test series भी दी जाती है। तो ये अगर आप कोर्स लेना चाहते हैं तो एपीयू के कोड को इस्तेमाल करना है, तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे में ये कोर्स आप परचेज कर सकते हैं। उसके लिए आपको क्या करना होगा, StudyIQ Judiciary की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना होगा, वहां पे आपको ये सारे के सारे कोर्सेज दिखाएगा। इन सारे कोर्सेज में जब आपको अप्लाई प्रोमो कोड के ऑप्शन पर जाना होगा और वहां पर टाइप करना है एपीयू। जैसे ही आप एपीयू टाइप करके वहां पर ऑफर अप्लाई करोगे तो आपको इस सारे प्राइसेस पे क्या होगा, इन सारे प्राइसेस पे जो है देखने को मिलेगा कि ये सारे कोर्सेज इतने डिस्काउंटेड प्राइसेस पे आपको मिलेंगे। अगर आप डबल वैलिडिटी के साथ इसको परचेज करना चाहते हैं, डबल वैलिडिटी मतलब दो ईयर की वैलिडिटी के साथ इन कोर्सेज को परचेज करना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपको जो दस हज़ार पाँच सौ में देखने को मिलेगा। वहीं पर आप जो है Judiciary का महापैक डबल वैलिडिटी के साथ परचेज करना चाहते हैं तो ये जो है आपको सिर्फ और सिर्फ सोलह हज़ार चार सौ में देखने को मिलता है। तो बिना देरी किए जो भी बच्चे 2023 में सिविल जज जूनियर डिवीजन बनने की तैयारी कर रहे हैं, मोर देन 6 स्टेट्स के सिविल जज की वैकेंसी आउट है और 3 स्टेट्स के एपीओ की वैकेंसी आ चुकी है। तो बिना देरी किए हमारे साथ जुड़ जाइए और 2023 में अपने जो है सिविल जज जूनियर डिवीजन या फिर एपीए बनने का सपना पूरा कीजिए। और जो भी बच्चे मुझसे डायरेक्ट कनेक्ट होना चाहते हैं और अगर उनकी कोई भी क्वेरी है तो आप वो मुझसे Apoorv Sharma StudyIQ Judiciary के नाम से टेलीग्राम ग्रुप है, जहां पर मैं डेली बेसिस पे आपको करंट अफेयर्स प्रोवाइड कराता हूं, जो आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों ही माध्यम में कराए जाते हैं। और वेरियस वेरियस स्टेट्स के मैं आपको डेली एमसीक्यू बेसिस क्वेश्चंस भी यहाँ पे प्रैक्टिस कराता हूँ। प्लस आप अगर मेंस या Prelims देने जा रहे हैं किसी भी स्टेट का, आपकी कोई भी क्वेरी है Prelims या मेंस से लेकर, तो आप डायरेक्ट इंस्टाग्राम पर मुझसे कनेक्ट होकर ये सारे सवाल जवाब कर सकते हैं। मूविंग अहेड, चलिए शुरू करते हैं कि कैसे कोई भी व्यक्ति एज आ NOTARY Advocate अपने आप को अपना कैरियर चूज कर सकता है। देखिए, सबसे पहले क्या, जैसे ही हम अपने आप लॉ की डिग्री पाते हैं उसके बाद स्टेट बार काउंसिल में अपना रजिस्ट्रेशन कराते हैं, वैसे ही हम एलिजिबल हो जाते हैं कि हम जो है स्टेट में अपना रिप्रेजेंटेशन करने लग जाते हैं, अपने केसेस लेने लग जाते हैं और कोर्ट में क्लाइंटों का रिप्रेजेंटेशन करते हैं। लेकिन मैं यहाँ पे आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि जैसे ही आपको 3-4 साल होते हैं प्रैक्टिस में, आपको ये समझ में आने लगता है कि आपकी वकालत किस ओर जा रही है। अगर कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि उनकी वकालत थोड़ा डाउनफॉल चल रहा है और वो वकालत के लिए सुइटेबल कैंडिडेट नहीं बन पाए हैं, तो ऐसे केसेस में उनका एक NOTARY Advocate बनने का जो है सपना, जो दूसरा ऑप्शन होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, वो जो है NOTARY Advocate बन सकते हैं। बेसिकली सबसे पहले जानते हैं कि नोटरी एडवोकेट्स का काम क्या होता है। Notary, also known as the notary public, is one among of the important career in the field of legal profession. Notary public is a legal practitioner who is authorized to help the public with the legal document pertaining to property, deeds, power of attorney और एनी बिजनेस अफेयर्स। ठीक, क्या काम होता है हमारे जो है नोटरी पब्लिक का? नोटरी पब्लिक का ये काम होता है कि वो जो भी हमारे पब्लिक मैटर्स हैं, चाहे वो जो है प्रॉपर्टी से रिलेटेड हो, डीड से हो, पावर ऑफ अटॉर्नी या फिर किसी भी अदर बिजनेस डील से रिलेटेड हो, इसमें क्या करता है, इसमें जो है उनका पूरी तरीके से उनके काम में उनकी हेल्प करता है और उनको जितने भी लीगल प्रोस्पेक्टिव से डॉक्यूमेंट की जरूरत होती है, चाहे कोई सेल डीड हो रही हो, चाहे कोई रजिस्टर्ड डीड हो रही हो, रजिस्टर्ड विल हो रहा हो, उनमें क्या-क्या चीज़ें एज अ लीगल डॉक्यूमेंट की तरह जरूरत होती है, उन सारी चीज़ों को नोटरी का काम होता है प्रोवाइड कराना। There is much difference between the advocates and the notaries. Advocate and notaries are law graduate who registered under the provincial bar council of the perform of legal practice. ठीक, ये जो है क्या, ये दोनों ही एक ही तरह के लोग होते हैं, पहले प्रैक्टिस करने लगते हैं और उसके बाद एक्सपीरियंस के बेसिस पर इनको जो है NOTARY Advocate बना दिया जाता है। But notaries are experience advocate और a public figure who are appointed by the state और दी सेंट्रल गवर्नमेंट। ठीक, यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, यहाँ पे हमें स्पेसिफाई किया जा रहा है कि एडवोकेट तो कोई भी हो सकता है, आपने एक दिन पहले रजिस्ट्रेशन कराया और उसके पांच दिन फाइव डेज बाद आपको क्या हुआ, प्रैक्टिस करने का लाइसेंस आपके पास आ गया। जैसे ही लाइसेंस आपके पास आया तो आप एडवोकेट बन गए, ठीक। तो आप जो है अब पार्टीज का रिप्रेजेंटेशन कोर्ट में करने लगे। लेकिन अगर आप नोटरी बनना चाहते हैं तो वो जो है क्या होगा, वो पब्लिक फिगर होगा और उसके लिए आपको जो है क्या अपॉइंट किया जाएगा स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। On the recommendation of the court under the provision of the Notaries Act, Act number 52 of 1952 to authenticated legal procedure. The central government may appoint a notary for the whole or any part of the country. यहाँ पे बताया जा रहा है कि नोटरी किस तरीके से अपॉइंट किए जाते हैं स्टेट और सेंट्रल के उस पर, किसके थ्रू, जो नोटरी एक्ट है हमारा 1952 का, उसके अकॉर्डिंग कोर्ट्स के रिकमेंडेशन पर इनको अपॉइंट किया जाता है। और जो सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है वो ऑल ओवर इंडिया किसी भी पार्ट के लिए कर सकती है। वहीं पर जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा नोटरीज अपॉइंट किए जाएंगे वो स्टेट के किसी भी पार्ट के लिए किए जा सकते हैं, ठीक। तो ये है हमारा सबसे पहले हमने जाना इसका इंट्रोडक्शन, जिसमें हमने जान लिया कि किस तरीके से एक NOTARY Advocate अपॉइंट होता है और किस तरीके से वो कामकाज करते हैं और उनको पब्लिक फिगर क्यों बोला जाता है और किस किस चीज में उनका इंपॉर्टेंट रोल होता है। अब आते हैं कि कैसे आप बन सकते हो। एजुकेशन एंड पर्सनल क्या रिक्वायरमेंट्स की बात करें तो एजुकेशन में सबसे पहले आपको बीए एलएलबी का क्या ग्रेजुएट होना जरूरी है या फिर एलएलबी का ग्रेजुएट होना जरूरी है। इसका मतलब आप लॉ ग्रेजुएट होने चाहिए, तभी जो है आप नोटरी बन सकते हैं, ठीक। The status of notary public can be granted to the licensed advocate, member of the Indian Legal Service or a even public figure. No special legal training required for this besides some essential eligibility criteria. कोई भी जो है इसकी ट्रेनिंग नहीं है, कोई भी जो है इसका क्या, कोई भी इंटर्नशिप नहीं है। इसमें जो है एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है एक्सपीरियंस का जो आपको फुलफिल करना होगा और उसके आप क्या कर सकते हो, आप जो है उसका जो है क्या आप नोटरी बन सकते हो। After completing LLB one can enroll as an advocate of any state bar council to apply for the notary licence. Sufficient experience by the year of practice is needed. ठीक, जो है कुछ आप स्टेट बार काउंसिल में जब अपने आप को रजिस्टर करा लोगे उसके बाद आपको कितने एक्सपीरियंस की जरूरत होगी। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, एज अ एडवोकेट अगर आप 10 साल काम कर चुके हैं तो आपको फिर क्या होगा, आप एलिजिबल हो जाते हो किसी भी नोटरी को बनने के लिए, ठीक। लेकिन अगर आप बिलोंग करते हो शेड्यूल कास्ट से या फिर शेड्यूल ट्राइब से या फिर आप वुमेन है, ठीक, महिला है, तो आपको जो है 7 साल के एक्सपीरियंस के बाद ही आप क्या हो जाते हो, 7 इयर्स के एक्सपीरियंस के बाद ही आप जो है NOTARY Advocate बनने के लिए क्या हो जाते हैं, एलिजिबल हो जाते हैं, ठीक। If not a legal practitioner, तब भी कोई आदमी जो है क्या कहते हैं NOTARY Advocate बन सकता है या नहीं। जब आप वकालत नहीं कर रहे हैं, एडवोकेसी नहीं कर रहे हैं, तब भी आप बन सकते हैं। किस किस केस में, be a member of Indian legal services. अगर आप इंडियन लीगल सर्विसेज में कोई भी जॉब कर रहे हैं तो ऐसे केसेस में जैसे ही आपको 10 साल होंगे, ठीक, आप क्या कर सकते हैं, आप जो है नोटरी बनने के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपकी एलिजिबिलिटी पूरी हो जाती है। दूसरा, have been 10 year as a member of judicial services. अगर कोई भी Judicial Services में है, जैसा कि आप समझ सकते हैं सिविल जज जूनियर डिवीजन या फिर जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास, अगर वो 10 साल तक एज अ जुडिशियल मेंबर या फिर जुडिशियल ऑफिसर काम कर चुके हैं तो वो भी जो है क्या नोटरी बनने के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तीसरा, held an officer under the central और the state government requiring special knowledge of law after enrolment as an advocate. ठीक, यहाँ पे क्या बता रहा है कि आपने लॉ पास किया, उसके बाद अपना स्टेट बार काउंसिल में एज अ एडवोकेट एनरोल कराया, लेकिन आपकी जॉब लग गई किसके अंदर, स्टेट गवर्नमेंट या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर। ठीक, लेकिन आप जो है 10 साल से ज्यादा वहां पर लॉ की नॉलेज रखते हुए और एज अ एडवोकेट मतलब प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, एनरोल करा चुके हो, तब भी जो है क्या आप एलिजिबल होते हो NOTARY Advocate बनने के लिए। चौथा, held an officer in the department of जज एडवोकेट ऑफ जनरल इन और इन आर्म्ड फोर्सेस। ठीक, अगर कोई भी व्यक्ति है जो कि एडवोकेट का लाइसेंस रखता है और वो काम करता है किसके साथ में, जुडिशियल सिस्टम के साथ में या फिर जजेस के डिपार्टमेंट के साथ में या फिर एडवोकेट जनरल्स के साथ में या फिर आर्म्ड फोर्सेस के साथ में, तो वो भी व्यक्ति जो है 10 साल के एक्सपीरियंस के बाद नोटरी बनने के लिए पूरी तरीके से एलिजिबल हो जाता है। तो 10 साल का एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है जो हर एक व्यक्ति को पूरा करना होगा, लेकिन शेड्यूल ट्राइब के लिए, शेड्यूल कास्ट के लिए और महिला के लिए 3 साल की छूट रखी गई है। और जो भी व्यक्ति एज अ एडवोकेट प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं तो ये वो कैटेगरी है कि वो क्या कर सकते हैं, वो भी 10 साल के बाद एलिजिबल हो जाते हैं कि वो नोटरी बन सकते हैं। Clear? In order to obtain a notary licence one has to submit an application in the form of memorial to the competent authority. ठीक, यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि जैसे ही आप जो है एलिजिबल हो जाते हो नोटरी बनने के लिए, वैसे ही आपको क्या करना है, जो है नोटरी का लाइसेंस ऑब्टेन करने के लिए आपको सबसे पहले क्या मेमोरियल के रूप में एक कंप्लीट जो है क्या करनी है, एप्लीकेशन देनी है। किसको, डिस्ट्रिक्ट जज और the presiding officer of the court और the tribunal where he practice an advocate. ठीक, जहां पे कोई भी व्यक्ति एडवोकेट की तरह प्रैक्टिस कर रहा हो, वो जो है क्या करेगा, अपने डिस्ट्रिक्ट जज को या फिर प्रिसाइडिंग ऑफिसर जिसने 10 साल का एक्सपीरियंस गेन कर लिया है और वो अपने आप को एडवोकेट बनाना चाहता है, कैसा, NOTARY Advocate, तो वो क्या करेगा, उसके ऊपर जो है प्रिस्क्राइब्ड फॉर्मेट में जो है उनको अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर देगा ऑफ द अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट. और वो जो है क्या कि जो अप्रोप्रिएट गवर्नमेंट होगी उसको चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास भेजा जा बनना चाहता है तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास, और अगर स्टेट गवर्नमेंट की नोटरी बनना चाहता है तो स्टेट गवर्नमेंट के पास वो लोग जो है क्या करते हैं, आगे सेंड कर देते हैं। If the candidate application is accept they can be become a notary and certificate of practice be issued applicant and publish in the state और the central gazette. His name will be entered in the register of notaries maintained by the government and he will issue a unique identify identification number. ठीक, तो यहाँ पे जो है यूआईडी नंबर उनको दे दिया जाता है। अब आपने देखा कि इस तरीके से आप सेंट्रल गवर्नमेंट में या फिर जो है अपने आप को स्टेट गवर्नमेंट में क्या कर सकते हैं, as a notary advocate enrol करा सकते हैं। अब इनकी फीस क्या होती है, देखिए बेसिकली जब भी कोई भी व्यक्ति सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू उसके लिस्ट में आया है और नोटरी बना है तो उनकी एक अलग प्रिस्क्राइब्ड फीस होती है कि इतने के स्टाम्प पेपर पे आप इतनी फीस ले सकते हो, अगर आप इतने की डीलिंग करवा रहे हो पब्लिक मैटर्स में तो आपकी इतनी फीस होगी। तो जहां पे भी NOTARY Advocate बैठता है उसका जो भी ऑफिस होता है उस पर क्लियरली एक इंडिकेशन चार्ट होता है जहां पे एक प्रिस्क्राइब्ड फीस लिखी होती है, वो जो है हर एक NOTARY Advocate को मेंटेन करने की ज़रूरत है। और हर एक चीज़ की गवर्नमेंट द्वारा ही नोटरी एडवोकेट्स की फीस जो है तय की जाती है, वो उतनी ही फीस ले सकते हैं। उससे ज़्यादा फीस अगर वो चार्ज करते हुए पाए जाते हैं तो आप उनकी कंप्लेंट कर सकते हैं स्टेट के अथॉरिटीज़ में। क्लियर? तो इस तरीके से होता है किसी भी NOTARY Advocate का चयन। और इनकी फीस भी अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटरी उसको बनाया है तो सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करती है, और अगर स्टेट गवर्नमेंट का नोटरी है तो स्टेट गवर्नमेंट उसको नोटरी बनाती है। तो इस तरीके से 10 साल की प्रैक्टिस के बाद आप जो है NOTARY Advocate बन सकते हैं। लेकिन NOTARY Advocate बनने के लिए आपको 10 साल का मिनिमम एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट तो होती होती है। अगर ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आप मुझसे देखना चाहते हैं तो आपको StudyIQ Judiciary चैनल को Subscribe करना है। और स्टडी आई क्यू की अभी जो है होली सेल चल रही है और होली सेल में सारे के सारे जो है कोर्सेज आपको बहुत ही ज़्यादा नॉमिनल प्राइस पे मिल रहे हैं। तो जो भी बच्चे हमारे साथ एनरोल होना चाहते हैं वो एपीयू के कोड को इस्तेमाल करने के बाद मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिलेगा, इससे ज़्यादा डिस्काउंट किसी भी कोड पर आपको नहीं मिलेगा। तो आप जो है मेरा कोड लगाकर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। मिलते हैं पेड क्लासेस में। Thank you for watching.